दिल्ली के राजेंद्र नगर मामले में पांच और आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। कोर्ट ने पांचों आरोपियों को बारह अगस्त तक न्यायिक हिरासत में भेजा। मामले में कोचिंग के मालिक समेत अब तक सात लोग गिरफ्तार।
दिल्ली कोचिंग हादसे पर सियासत लगातार जारी। एल जी ने आप पर फाइल लटकाने का लगाया आरोप। आपने एल जी और बीजेपी को बताया दोषी, तो बीजेपी बोली दिल्ली के मंत्री सौरभ पर चले criminal case.
I A S coaching centre हादसे में मृतक के परिवारों को दस दस लाख रुपए का मुआवजा। दिल्ली के उपराज्यपाल ने मुआवजे का ऐलान किया।
एम सी डी के खिलाफ मुखर्जी नगर में छात्रों ने किया विरोध प्रदर्शन। पुलिस द्वारा समझाने के बाद मौके से रवाना हुए छात्र।
दिल्ली के राजेंद्र नगर हादसे को लेकर दिल्ली बीजेपी आज भी सड़क पर उतरी उतरेगी। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा के नेतृत्व में राजघाट पर होगा विरोध प्रदर्शन।
आज उत्तर प्रदेश विधानसभा में पेश होगा अनुपूरक बजट। महाकुंभ में आने वाले श्रद्धालुओं और पर्यटकों की सुविधाओं को लेकर भी होगी बातचीत।
उत्तर प्रदेश में लव जिहाद और पेपर लीक के खिलाफ सख्त कानून तैयार। आरोपियों को उम्र कैद तक की सजा का प्रावधान। आज विधानसभा में लव जिहाद, पेपर लीक समेत आठ विधेयकों पर होगी चर्चा।
लव जिहाद को लेकर समाजवादी पार्टी के नेता फारूक हसन का बयान आया सामने। कहा कि लव जिहाद पर पहले से मौजूद है कानून, बीजेपी केवल नकारात्मक राजनीति करना चाहती है।
पहले से कानून है, कानून में संशोधन किया जा सकता था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी वो केवल नकारात्मक राजनीति करना चाहती है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज सी आई आई के बजट के बाद आयोजित सम्मेलन के उद्घाटन सत्र को संबोधित करेंगे। दोपहर बारह बजे विज्ञान भवन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन।
सदन में हलवा सेरेमनी का फोटो लेकर पहुंचे राहुल गांधी। कहा सेरेमनी में नहीं थे एक भी ओ बी सी अफसर। किरण रिजिजू का पलटवार, कहा नेता प्रतिपक्ष ने गिराई सदन की गरिमा, राहुल को नियमों को जानना जरूरी।
केजरीवाल की जेल में गिरती सेहत को लेकर एनडी ब्लॉक के नेता आज करेंगे प्रदर्शन। जंतर मंतर पर करेंगे रैली। बीजेपी पर केजरीवाल की हत्या कराने का आरोप भी लगाया।
बिहार बीजेपी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल को मिली अहम जिम्मेदारी। बीजेपी ने लोकसभा में बनाया पार्टी का चीफ विप। सोलह अन्य सांसदों को विप नियुक्त किया गया।
सपा नेता वंशी पहाड़िया समेत छह लोगों को एम पी एम एल ए court ने सुनाई सजा। दो हज़ार उन्नीस दो हज़ार नौ में चुनाव आचार संहिता के उल्लंघन के आरोप में एक्शन हुआ।
मुंबई के वर्ली में हिट एंड रन का मामला है सामने। पीड़ित से मिली उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस की पत्नी अमृता फडणवीस, दिया हर संभव मदद का भरोसा।
असम के हर सरकारी कार्यालय में परोसा जाएगा सिर्फ शाकाहारी और सात्विक भोजन। सी एम हिमंता बिस्वा शर्मा का बड़ा ऐलान।
जम्मू कश्मीर के अखनूर में भारतीय सेना ने हथियार की प्रदर्शनी का आयोजन किया। प्रदर्शनी के दौरान देखे कई तरह के हथियार।
महाराष्ट्र के जलगांव में कस्टम विभाग को मिली बड़ी कामयाबी, बाघ की खाल के साथ छह तस्करों को गिरफ्तार किया, मामले की जांच में जुटी पुलिस।
मुरादाबाद के प्राचीन मोटेश्वर महादेव मंदिर भक्तों की भारी भीड़ वहां पर दिखाई दी। दूर दूर से दर्शन के लिए पहुंच रहे हैं लोग, पूजा कर मांग रहे हैं अपनी मन्नत।
उधर जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में तीर्थ यात्रियों का एक और नया जत्था पंथा चौक बेस कैंप से अमरनाथ यात्रा के लिए रवाना हुआ है। लोगों में भारी उत्साह देखने को मिला, भक्तों ने लगाए भोले बाबा के जयकारे।
भारत ने हेली को मानवीय सहायता भेजी, जिसमें चिकित्सा सामग्री भी शामिल है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने इस बात की जानकारी दी।
चीन से सीमा विवाद पर विदेश मंत्री एस जयशंकर की दो टूक, कहा चीन से हमारे रिश्ते खराब, लेकिन इसे सुलझाने के लिए किसी तीसरे को दखल देने की जरूरत नहीं।
जम्मू के पूर्व डी जी पी का सनसनीखेज दावा, पाकिस्तानी सेना अपने एस एस जी कमांडोज के साथ जम्मू कश्मीर में घुस आई है।
नीट यू जी की चौदह अगस्त से काउंसलिंग, अगस्त के पहले हफ्ते में होगा रजिस्ट्रेशन, नेशनल मेडिकल कमीशन ने जारी किया नोटिस।
अफजाल अंसारी को मिली बड़ी राहत, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने गाजीपुर कोर्ट का फैसला बदला, अफजाल अंसारी की सजा की रद्द, सांसदी रहेगी बरकरार।
पटना बम ब्लास्ट के गवाह के घर छोड़ने को मजबूर, डी एम कार्यालय पहुंचकर सुरक्षा की गुहार लगाई, सजा काटकर लौटे आरोपियों के डर से घर छोड़ने का मजबूर।
बदायूं में बिजली कटौती के विरोध में लोगों ने किया चक्का जाम, लोगों को हुई परेशानी, बिजली विभाग के अधिकारी मौके पर पहुंचे।
शाहजहांपुर में आबादी के बीच तालाब में पहुंचा मगरमच्छ, लोगों में दहशत का माहौल, वन विभाग की टीम मौके पर मौजूद, रेस्क्यू जारी।
मैनपुरी में रिटायर्ड फौजी का शराब के नशे में हाई वोल्टेज ड्रामा, जूस बेचने वाले पर चलाई गोली, बाल बाल बची जूस वाले की जान, सिपाहियों ने आरोपी को धर दबोचा।
उन्नाव से एक सरकारी स्कूल के शिक्षकों और अन्य कर्मचारियों की बड़ी लापरवाही सामने आई है, जहां छुट्टी के बाद बच्चे को क्लासरूम में बंद कर घर चले गए शिक्षक, दो घंटे तक रोता बिलखता रहा मासूम।
मध्य प्रदेश के ग्वालियर में कांग्रेस के विधायक साहब सिंह गुर्जर पर महिलाओं ने लगाया मारपीट और अभद्रता का आरोप, विधायक ने आरोपों को बताया निराधार, महिलाओं की शिकायत के बाद पुलिस जुटी जांच में।
मुजफ्फरपुर में फर्जी अधिकारी बनकर ठगी करने वाले दो गिरफ्तार, खुद को कभी एस डी एम तो कभी परिवहन विभाग का कर्मी बताते थे दोनों ठग।
उत्तर प्रदेश के सोनभद्र में तलवार से केक काटने का वीडियो सोशल मीडिया पर हो रहा वायरल, घटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस ने दो आरोपियों को किया गिरफ्तार, बाकियों की तलाश कर रही है पुलिस।
उत्तर प्रदेश के जौनपुर में बाइक सवार बदमाशों ने की व्यापारी पर फायरिंग, बदमाशों ने फोन कर व्यापारी से मांगी थी पचास लाख की रंगदारी, पुलिस ने केस दर्ज कर जांच शुरू की।
उत्तर प्रदेश के जौनपुर में चोरी की बाइक छोड़कर दुकानदार की बाइक लेकर फरार हुआ चोर, ग्राहक बनकर खरीदने आया था सामान। मामले की छानबीन कर रही है पुलिस।
उधर मध्य प्रदेश के टीकमगढ़ में पुलिस ने ट्रेन से भारी मात्रा में जब्त की शराब, वेंडरों ने कैबिन में छिपा रखी थी करीब उनसठ हजार की शराब। मामले की जांच में जुटी पुलिस।
साहिबाबाद में कावड़ मार्ग पर शराब की दुकान खुली देख भड़क गए कावड़िए। शराब की दुकान में तोड़फोड़ का वीडियो आ रहा सामने। साहिबाबाद के ओम मार्केट का ये पूरा मामला।
मुजफ्फरनगर में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़, बदमाश सोनू उर्फ मुल्ला गोली लगने से घायल हुआ। तमंचा, कारतूस और डकैती में लूटा गया माल भी बरामद हुआ।
मध्य प्रदेश के ग्वालियर में सरेआम फायरिंग से मचा हड़कंप। बाइक सवार बदमाशों ने महिला पर झोंके फायर, महिला की मौत। चेन लूट और पुरानी रंजिश की बात आ रही है सामने।
मध्य प्रदेश के सीहोर में युवक से बेरहमी का वीडियो वायरल हुआ है। वीडियो में कुछ दबंग युवकों को पाइप से पीटते नजर आ रहे हैं। गो तस्करी के शक में पीटने का आरोप।
पंजाब के मोहाली में ड्रग्स के खिलाफ एन सी बी का बड़ा एक्शन, एक सौ अठारह किलो ड्रग्स को किया गया जब्त, किया नष्ट। प्रधानमंत्री मोदी ने ड्रग्स के खिलाफ मुहिम का किया है ऐलान।
महाराष्ट्र के सिंधुदुर्ग के जंगलों में संदिग्ध हालत में मिली विदेशी महिला। महिला ने खुद को बताया अमेरिका का निवासी। तमिलनाडु के युवक से महिला ने की थी शादी, पति पर ही जंगल में छोड़ने का आरोप लगाया।
उधर बदायूं में संदिग्ध हालत में जे सी बी चालक की मौत हो गई। परिजनों ने हत्या का आरोप लगाया। पुलिस कर रही है इस पूरे मामले की छानबीन।
अंबेडकर नगर में अपहरण के मामले में कोतवाली से फरार आरोपी ने जहर खा लिया, अस्पताल में कराया गया भर्ती। एक पुलिसकर्मी को किया गया निलंबित।
अंबेडकर नगर में शराब के नशे में दोस्त ने दोस्त पर चाकू से किए कई बार, अस्पताल में इलाज के दौरान हुई मौत। पुलिस ने तीन आरोपियों को किया गिरफ्तार।